अपनी तेलुगू डेब्यू में निर्देशक सैम एंटोन ने एक बड़ी एक्शन थ्रिलर बनाने की कोशिश की है जिसमें अलु सिरिश द्वारा निभाई गए एक पाइलट और एक टेड़ी बियर को दिखाया गया है फिल्म का मुख्य आधार पाइलट आदित्यराम और गायतरी भारदवाज द्वारा निभाई गई एर क्राफिक कॉंट्रोलर पल्वी के बीच की प्रेम कहानी है क्लासिक गुप्त पहचान वाली प्रेम कहानी को फिल्म की नीम के रूप में स्थापित किया गया है पल्वी और आदित्य अपनी रेडियो चैट के दौरान जुडते हैं लेकिन बाद वाला आदित्य को नहीं जानता उसका गायब होना एक अंतरराष्ट्रिय अंग व्यापार से कैसे जुड़ा है यह कथानक बनाता है कहानी के ज्यादातर पहलू निससंदेह बच्चों को ध्यान में रखकर बनाये गए हैं जिसमें पुनरजन्म का पहलू भी शामिल है जिसे एक जटके में बनाया गया है सामान्य बाबाओं और वैकल्पिक दौक्टरों द्वारा यूट्यूब पर कुछ संक्षिप्त व्याख्या के बाद हमें यह चौकाने वाला रहस्यो धातन मिलता है कि पल्लवी अब एक टेड़ी बियर बन गई है जिसका नाम है बड़ी आदित्य और पल्लवी की प्रेम कहानी को बनाने में फिल्म को जो शुरुवाती 45 मिनट लगे वे कार्टून जैसे लगते हैं मुख्य रूप से अत्यधिक ग्रीन स्क्रीन और फी के बैक ग्राउंड ब्लेंडिंग के कारण उडान के द्रिश्यों का कोई भी द्रिश्य आपको यह विश्वास नहीं दिलाता कि यह फिल्म 2010 के बाद आई है रंग ग्रेडिंग, असामान्य हरे रंग, सुपरसैचुरेशन और नकली त्वचा के रंग आपको तुरंट निराश कर देते हैं फिर भी, जब आप फिर भी प्रेम कहानी को खरीदने का फैसला करते हैं, तो तुरंट ही फिल्म आपको अलौकिक शेत्र में ले जाती है टेडी बियर के मनोरंजक ग्रिश्यों का सबसे निराशाजन्क हिस्सा यह है कि जब टेडी मीम समवाद बोलता है, ते लुगु बोलचाल के संदर्भ देता है और युद्ध के नारे के रूप में जय बलया चिलाता है, तो पल्वी शुरू से ही मनोरंजक किरदार नहीं है जब फिल्म शुरू होती है, तो पल्वी सबसे साधारन कार्डबोर्ड नायका होती है, जिसे जीवन के कई क्षेत्रों में सहारा देने की जरूरत होती है, लेकिन अचानक एक टेडी बियर के रूप में वह बंदूप चलाती है, बुरे लोगों से लड़ती है, नाटू न पर नाचती है, और लगातार मुक्के मारती है, अब मुझे टेडी बियर का मनोरंजन समझ में आ गया है, आपके पास फिल्म में एक असामान्य चरित्र है, क्योन इसका भरपूर मजा लिया जाएं, समस्या यह है कि पल्वी का व्यक्तित्व उसके टेडी बियर अवतार से बिल्कुल मेल नहीं खाता है, और जब तक आप इस बारे में चिंता करना बंद करते हैं, तब तक फिल्म हर संभव दिशा से भटक जाती है। कि उसकी प्रेम कहानी ही वह मुख्य समस्या है, जिसे वह सुलजा रहा है। उसके किरदार में टेडी बियर की रक्षा के लिए इतनी दूर जाने की कोई प्रेणा नहीं है। दोनों के बीच इतनी गहरी दोस्ती भी नहीं है। फिल्म इतनी सिनेमाई स्वतंत्रता लेती है कि आपको पता चलता है कि अवतार इसकी सबसे छोटी समस्या है। फिल्म में कॉमेडियन अली, मुकेश रिशी और अजमल अमीर भी हैं जो अपनी दी गई लाइन पर अड़े रहते हैं। अली की फिल्म में मौजूदगी बमुश्किल ही दिखती है, उनके हमेशा के दोहरे अर्थ और हैरान कर देने वाले हावभाव के साथ। इन में से ज्यादा तर सीन हंसी भी नहीं पैदा करते। अब अगर ये सीन बच्चों को ध्यान में रखकर बनाए गए थे, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता। मशीन गन पर अली की कॉमेडी यौन हास्य की सीमा पर है और वयसकों के लिए भी बेसवाद लगती है। लेखक सैम एंटोन और साई हेमन्त ने एक विश्वसनिय पलायनवाद बनाने का प्रयास किया है, जहां कहानी प्रेम कहानी में नहित रहने की पूरी कोशिश करती है। अगर प्रेम कहानी को प्रेरक धंग से फिल्म आया गया होता, तो फिल्म भावनात्मक जुडाव के साथ काम करती। क्लाइमिक्स में भावुकता दर्शकों के लिए एक हल्की जपकी से दो मिनट दूर है। ऐसा नहीं है कि फिल्म बोरिंग है, टेडी बियर के द्रिश्य बच्चों के लिए ठीक हो सकते हैं, हाला कि वयस्क शायद अपने स्मार्टफोन को जल्दी से खोल लेंगे। हिप हॉप तमीज हाने वाइलिन भारी स्कोर दिया है और रोमास थीम प्रभावित नहीं करती है। स्वभाग्य से शुरुवात में बहुत सारे गाने नहीं है। क्रिश्नन वसंत की सिनेमेटोग्राफी आपको अजीबो ग्रीब लाइटिंग चॉइस और ग्रेडिंग से परिशान करती है। रूबेन द्वारा किया गया संपादन एक चुस्त थ्रिलर गती बनाने में मदद नहीं करता है। सभी पात्रों की तस्वीरों के साथ अंतराल स्प्लिट स्क्रीन डिवाइस आपको 2000 के दशक की फिल्मों की याद दिलाती है। कुल मिला कर यह दोस्ती वाली एक्शन फिल्म हमें एक बार फिर याद दिलाती है कि अलू सिरीश के पास आकर्शक विश्यों को चुनने की क्षमता है। इस फिल्म में प्रेम कहानी देखते समय मैं अलू सिरीश की वी आनंद द्वारा निर्देशित ओक्का क्षनम को याद किये बिना नहीं रह सका। जिसमें दिखाई गई प्रेम कहानी सिनेमाई छलांगों के बावजूद विसमयकारी थी। वह फिल्म भी आपको आकरशित करने में समय लेती है, लेकिन आपको अपनी ओर खीचती है। अलू सिरीश के पास ऐसे विश्यों को चुनने की अध्भुत क्षमता है, जिन्हें उनके समकालीन कभी आजमा भी नहीं पाते। लेकिन एक आकरशक कथा बनाने के लिए दोस्ती को और अधिक तकनीकी कौशल की आवश्यक्ता थी।